Hey friends, welcome back. आज इस वीडियो में हम लोग बिरला सॉफ्ट के करंट चार्ट पैटर्न और फाइनेंशियल्स के बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं कि करंट चार्ट पैटर्न और फाइनेंशियल्स के बेसिस पे कंपनी के शेयर को करेंटली खरीदना चाहिए, बेचना चाहिए या होल्ड करना चाहिए शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म के लिए। ये वीडियो यूट्यूब के एक रिक्वेस्ट के द्वारा मैं बना रहा हूँ। अगर आप भी चाहते हैं किसी और कंपनी के बारे में डिटेल एनालिसिस तो नीचे कमेंट में आप लिख सकते हैं, मैं उसके ऊपर भी वीडियो बनाने का पूरा कोशिश करूंगा। तो चलिए सीखते हैं एक साथ। तो जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, ये बिरला सॉफ्ट का वन डे का चार्ट है। वन डे के चार्ट में आप यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी का शेयर प्राइस पिछले कई महीनों से एक BROH के अंदर था और BROH के फॉर्मेशन के दौरान ये एक बॉटम क्रिएट किया, उसके बाद थोड़ा ऊपर जाने का कोशिश किया था, उसके बाद लगातार नीचे आने के बाद दूसरा यहाँ पे बॉटम क्रिएट किया, एक लोअर डबल बॉटम। उसके साथ साथ ये BROH के अंदर जो आ रहा था इसके अंदर भी ये मल्टीपल फॉर्मेशन कर रहा था, जिसके दौरान इसका जो मल्टीपल यहाँ पे रेजिस्टेंस पॉइंट बनेगा। तो पहली बार तो ये डबल लेग के द्वारा नीचे आया, उसके बाद थोड़ा ऊपर जाने की कोशिश किया है ये स्पाइक एंड चैनल के दौरान, और फिर ये नीचे आने की कोशिश किया है एक बेयर स्पाइक बेयर चैनल के दौरान, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। और इसके बाद ये लगातार एक चैनल के दौरान ये नीचे आने का कोशिश किया है और उसके बाद फिर से इसने यहाँ पे बेयर ओएच को क्रिएट किया है और फिर ऊपर जाने के बाद यहाँ से इसने फिर से एक बेयर ओएच क्रिएट करने के बाद यहाँ पे आके इसने डबल बॉटम बनाया और फिर ये ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। और यहाँ पे इसका जो नेक्स्ट यहाँ पे टारगेट या रेजिस्टेंस पॉइंट आप कह सकते हैं वो 326 के आसपास आ रहा है। तो करंट चार्ट पैटर्न के बेसिस पे क्या हम लोगों को यहाँ पे कोई स्विंग ट्रेडिंग का अपॉर्चुनिटी मिल रहा है उसके बारे में थोड़ा हम लोग बात करेंगे। तो यहाँ पे करंट जो सपोर्ट और रेजिस्टेंस बन रहा है उसको हम लोग थोड़ा देख लेते हैं। तो पहले तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो इसको सपोर्ट मिल रहा है वो 240 के आसपास, हालांकि 250 के आसपास भी इसे एक सपोर्ट मिलेगा मगर वो ज़्यादा सस्टेनेबल नहीं भी हो सकता है, तो इसलिए 240 एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट पॉइंट हो सकता है इसका। और उसके ऊपर जो सपोर्ट मिलेगा इसको 273 के आसपास इसको नया सपोर्ट मिलेगा। और ऊपर जो इसे फर्स्ट रेजिस्टेंस मिलेगा वो 325 के आसपास, उसे अगर तोड़ दे 357, उसे अगर तोड़ दे 391 और फिर 434। और उसके बाद इसे जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस मिलेगा 499 के आसपास, और उसे अगर तोड़ दे 560 के आसपास इसे दो नया रेजिस्टेंस मिलेगा। तो यहाँ पे ये मल्टीपल रेजिस्टेंस क्यों फॉर्म हो रहा है, देखिए यहाँ पे जो स्पाइक हुआ था उसके बाद चैनल क्रिएट किया था, तो चैनल के स्टार्टिंग के आसपास इसका रेजिस्टेंस पॉइंट बन सकता है। और उसके साथ साथ यहाँ पे टू लेग करेक्शन का फॉर्मेशन किया था, तो यहाँ पे फर्स्ट लेग के आसपास इसे एक रेजिस्टेंस मिल सकता है। और यहाँ पे जो फर्स्ट लेग है, फर्स्ट लेग के आसपास यानी जो यहाँ पे हाई है, हाई के आसपास इसे और एक रेजिस्टेंस पॉइंट मिल सकता है। इसी तरह इसने नीचे आने के दौरान मल्टीपल यहाँ पे चार्ट पैटर्न का फॉर्मेशन किया था, जिसके दौरान इसे मल्टीपल पॉइंट में रुकना है और रुक के फिर ऊपर जाने का कोशिश करना है।
तो यहाँ पे अगर करंट सिचुएशन में आप कोई स्विंग ट्रेडिंग यहाँ पे लेते हैं तो ऑब्वियसली अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि यहाँ से इसने एक बेयर ओएच स्टार्ट किया था और बेयर ओएच के फॉर्मेशन के दौरान ये नीचे आने का कोशिश किया, यहाँ पे बॉटम बनाया और ये तीन स्पाइक के द्वारा नीचे आया। ये एक एग्जॉशन टाइम था, यानी कि यहाँ पे जो बेयर्स है ये काफ़ी इनएक्टिव हो गया था और उसके बाद कंपनी का शेयर प्राइस लगातार ऊपर जाने का कोशिश कर रहा है। इसके दौरान पिछले टाइम जब ये नीचे आ रहा था तो इस पोजीशन में ये कंसोलिडेशन फेज में था, तो हाल ही के यहाँ पे भी इसका एक कंसोलिडेशन का फॉर्मेशन बनता है। तो यहाँ पे अगर मल्टीपल टाइम ये कंसोलिडेट करता है उसके बाद ये ऊपर जाने की कोशिश करता है तो इसका जो नेक्स्ट यहाँ पे टेक प्रॉफिट का टारगेट हो सकता है 326 के आसपास हो सकता है आप लोगों का। तो यहाँ पे अगर स्विंग ट्रेडिंग आप करना चाहते हैं तो ऑब्वियसली यहाँ पे अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि अच्छा खासा सपोर्ट के द्वारा नहीं ऊपर जा रहा है। मगर आपका जो यहाँ पे एंट्री पॉइंट होना चाहिए वो 283 के आसपास होना चाहिए और आपका जो स्टॉप लॉस है वो 273 के आसपास होना चाहिए। यहाँ पे और एक बात बता दूं आपको, मार्केट में अभी उतना ज़्यादा पॉजिटिविटी नहीं है कि आप हर एक कंपनी के अंदर अगर स्विंग ट्रेडिंग लेते हैं तो वो सक्सेसफुली आपका एग्जीक्यूट होगा, क्योंकि कोरोना के बाद जब मार्केट में एक बूम आया था तब आप किसी भी कंपनी के अंदर मोस्ट ऑफ the companies के अंदर अगर आप अंधाधुंध पैसा लगा देते थे तो आपका जो स्टॉक है वो अपना टेक प्रॉफिट हिट कर जाता था अगले आने वाले एक महीने में, दो महीने में, तीन महीने में। मगर करंट सिचुएशन के अंदर हाई इन्फ्लेशन की वजह से ओवरऑल मार्केट एक पैनिक के अंदर है और रशिया यूक्रेन वॉर के दौरान इन्फ्लेशन ग्लोबल मार्केट में बहुत ज़्यादा बढ़ भी चुका है और ग्लोबली जो सेंट्रल बैंक है इंक्लूडिंग आरबीआई इस इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने की पूरा कोशिश कर रहा है। तो जब तक ये इन्फ्लेशन कंट्रोल में नहीं आ जाता तब तक हर एक कंपनी के अंदर आपको नेगेटिविटी देखने को मिल जाएगा। अगर आप बिरला सॉफ्ट के करंट क्वार्टर का रेवेन्यू देखें या उसके अंदर जो नेट प्रॉफिट वगैरह है उसे थोड़ा देखें तो आपको थोड़ा समझ में आएगा इन्फ्लेशन के वजह से कौन सा कौन सा इफेक्ट आता है। तो यहाँ पे करंट सिचुएशन में आप देख सकते हैं पिछले क्वार्टर या कई क्वार्टर से ये अपना रेवेन्यू बढ़ा रहा है, मगर यहाँ पे जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है वो घट रहा है और उसके साथ साथ ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी। और यहाँ पे अगर कंपनी का नेट प्रॉफिट देखें तो तीन क्वार्टर से यहाँ पे नेट प्रॉफिट भी घट रहा है। और ये सिर्फ बिरला सॉफ्ट के अंदर नहीं है, सॉफ्टवेयर एक्सपोर्टिंग कंपनीज बहुत सारे हैं उसके अंदर भी आपको इस तरीके का फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगा, या बहुत सारे कंपनीज के अंदर जो इन्फ्लेशन के वजह से इफेक्टेड हुआ है उस सारे कंपनीज के अंदर आपको ये फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगा कि कंपनी का रेवेन्यू तो बढ़ रहा है मगर उसका जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट और प्रॉफिट मार्जिन है वो नहीं बढ़ रहा है, वो लगातार घट रहा है, उसके साथ साथ नेट प्रॉफिट भी। तो ये क्यों हो रहा है? क्योंकि ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस यहाँ पे बढ़ रहा है और कंपनी का जो प्रोडक्ट एंड सर्विसेज है वो ज़्यादा बेच तो पा रहा है मगर वहाँ पे इन्फ्लेशन के वजह से ज़्यादा एम्प्लॉय को सैलरी देना पड़ रहा है, जो मटेरियल्स कॉस्ट है वो हाई हो गया है, जिससे कि उनका प्रॉफिट मार्जिन कम हो गया है और ये अपना प्रोडक्ट का प्राइस भी ज़्यादा बढ़ा नहीं सकता क्योंकि कंपटीशन मार्केट में अवेलेबल है। तो इसकी वजह से इसका तो रेवेन्यू बढ़ रहा है, मगर यहाँ पे ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस भी उसके साथ साथ बढ़ रहा है और operating profit margin, net profit भी कम हो रहा है। तो इसके वजह से करंट सिचुएशन में मोस्ट ऑफ द कंपनीज का शेयर आपको देखने को मिल जाएगा कि वो बहुत ज़्यादा गिरा है। हालांकि वो अच्छा अच्छा कंपनीज है जो आपको कोरोना के बाद टू टाइम्स थ्री टाइम्स का प्रॉफिट भी दिए के गया था, मगर करंट सिचुएशन में ऐसा यहाँ पे ओवरऑल मार्केट के अंदर सिचुएशन नहीं है। पिछले दिन मैंने निफ्टी का आपको एनालिसिस बताया था कि निफ्टी पिछले टाइम से जो गिरा था उसके बाद अपना जो पिछला हाई है उस तक जाने के लिए ये बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहा है। तो एक स्ट्रॉन्ग ट्रेंड इतना ज़्यादा वीक नहीं हो सकता है। एक स्ट्रॉन्ग ट्रेंड के अंदर आपको स्पाइक मिलेगा, बहुत ज़्यादा यहाँ पे चैनल्स वगैरह मिलेगा, मगर वो ज़्यादा फ्लैक्चुएट इस तरीके से नहीं करेगा। जब भी ऐसा होता है मार्केट एक करेक्शन को ढूंढता है, तो हो सकता है आने वाले टाइम पे कोई नेगेटिविटी के दौरान ये करेक्ट करेगा, मगर अगर करेक्ट नहीं करता है तो over the long period of time ये रह सकता है कंसोलिडेशन फेज में। उसके बाद ये ऊपर जाने का कोशिश कर सकता है और तब ओवरऑल मार्केट में एक पॉजिटिविटी आ सकता है। हालांकि एक्सटर्नल मार्केट के दौरान भी पॉजिटिविटी यहाँ पे आ सकता है, तो उसके लिए आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा, क्योंकि जब तक पॉजिटिविटी नहीं आ जाता तब तक आप अगर लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करते हैं तो आपका पैसा लॉन्ग टर्म के लिए फंस सकता है। और अगर आप स्विंग ट्रेडिंग भी करते हैं अंधाधुंध, जैसे कि आपने आफ्टर कोरोना किया था कि आपका स्टॉक का जो टेक प्रॉफिट है वो हिट हो जा रहा था, मगर इस सिचुएशन में ऐसा नहीं होगा। अभी तो आपको बहुत ज़्यादा सिलेक्टिव रहना है और अगर आपका स्टॉप लॉस भी हिट हो जाता है स्विंग ट्रेडिंग करने से तो आपको ज़्यादा मायूस नहीं होना है, क्योंकि इस टाइम पे ऐसा होता है, क्योंकि most of the stock are failed in the wrong market and right market में भी फेल होता है, मगर most of the stocks fail नहीं होता है, वो ट्वेंटी परसेंट के आसपास होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं करंट सिचुएशन के अंदर जो फॉर्मेशन ये कर रहा है, ये बेयर का फॉर्मेशन कर रहा है, जिससे कि इसको 326 के आसपास आना चाहिए, मगर आपका जो स्टॉप लॉस है वो 273 के आसपास होना चाहिए। अगर आपका स्टॉप लॉस हिट हो जाता है तो आप दोबारा मत सोचिएगा, स्टॉक से इमीडिएटली निकल जाइएगा, क्योंकि इस तरीके का स्टॉप लॉस हिट होना कॉमन चीज है और आपको आपके प्लान के अकॉर्डिंग स्ट्रिक्ट रहना है। और अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है, मैं आपको यही कहना चाहूंगा करंट सिचुएशन के बेसिस पे मोस्ट ऑफ द कंपनीज का स्टॉक और भी ज्यादा गिर सकता है, मगर वो अगर स्ट्रॉन्ग कंपनीज है तो वो लॉन्ग टर्म के लिए कंसोलिडेशन फेज में जा सकता है। तो इस टाइम पे अगर आप पोजीशन भी लेते हैं, कोई स्टॉक आपको बहुत ज्यादा अच्छा लगता है तो वहां पे टेन परसेंट ट्वेंटी परसेंट आपके पोर्टफोलियो का या आपका जो कैपेबिलिटी है उतना ही होना चाहिए। मान लीजिए आप हंड्रेड स्टॉक ले सकते थे तो वहां पे आपको टेन टू फिफ्टीन स्टॉक ही लेना चाहिए, उससे ज्यादा नहीं, क्योंकि मार्केट आपको आने वाले टाइम पे और भी अच्छा अपॉर्चुनिटी देगा। क्योंकि मार्केट में अगर नेगेटिविटी खत्म हो जाता है या थोड़े टाइम के लिए पॉज भी होता है तो मार्केट फिर से भागने की कोशिश करेगा, क्योंकि बहुत सारा इन्वेस्टर्स ट्रेडर साइड वे में बैठे हुए हैं, इस तरीके का जो न्यूज़ वगैरह है ओवरऑल मार्केट को वो वॉच कर रहे हैं, तो वो पोजीशन लेने के लिए आएगा, तभी आपके लिए राइट टाइम होगा एक स्टॉक को बाय करने का। तो करंट सिचुएशन में आप कैश में अगर बैठते हैं तो वो आपके लिए अच्छा होगा, और अगर आप आपके पोर्टफोलियो के अंदर टेन टू फिफ्टीन परसेंट या ट्वेंटी परसेंट तक पोजीशन लेके रखते हैं तो वो भी अच्छा है, क्योंकि आपका पोर्टफोलियो ही ओवरऑल मार्केट से बेहतर आपको आपका इंडिकेशन दे सकता है कि ओवरऑल मार्केट आने वाले टाइम पे किस तरफ जाने वाला है। क्योंकि आपके पोर्टफोलियो के अंदर अगर वो स्टॉक्स पॉजिटिव में जा रहा है तो ओवरऑल मार्केट का कंडीशन आप समझ सकते हैं कि पर्टिकुलर ये सेक्टर पॉजिटिव में जा रहा है तो इसके अंदर मुझे और भी ज़्यादा पोजीशन लेना चाहिए, या कौन सा कौन सा पॉजिटिविटी है जो आने वाले टाइम पे मुझे और भी अच्छे तरीके से रिटर्न बना दे सकता है इस पर्टिकुलर सेक्टर के अंदर या इस पर्टिकुलर स्टॉक के अंदर। तो टाइम टू टाइम कंपनी के क्वार्टर ऑन क्वार्टर रिजल्ट को भी ट्रैक करते रहिए, वो भी अच्छा खासा पैरामीटर है या बैरोमीटर है मार्केट को ट्रैक करने का, या जो पर्टिकुलर कंपनीज या सेक्टर को आप देख रहे हैं उस सेक्टर को ट्रैक करने का, क्योंकि उसका क्वार्टरली रिजल्ट वो बता देगा या दो तीन चार कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट आपको बता देगा कि कैसा आने वाले टाइम पे मार्केट का मूवमेंट हो सकता है। और इस चार्ट का डिटेल एनालिसिस मैं टेलीग्राम चैनल पे अपडेट कर दूंगा। अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक दिया हुआ है, आप जाकर टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि अगर सडनली कोई भी अपॉर्चुनिटी इमर्ज होता है तो वहीं पे पहले अपलोड हो जाता है और उसके बाद वीडियो बनाने की मैं कोशिश करता हूं, क्योंकि वीडियो बनाना बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग होता है। तो जाके टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे मैं बहुत ज़्यादा एक्टिव भी रहता हूँ। अगर आप किसी दूसरे कंपनी के बारे में डिटेल एनालिसिस चाहते हैं तो नीचे कमेंट में आप लिख सकते हैं। अगर वीडियो नॉलेजेबल लगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए आपके उन फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ जो फाइनेंस और स्टॉक मार्केट में इंटरेस्ट रखते हैं। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी हिट कर दीजिए, ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को तुरंत मिल सके। मिलते हैं अगले वीडियो पर, तब तक के लिए अपना बहुत ज़्यादा ध्यान रखिए। Thanks for watching and happy investing.